अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो आप जानते ही होंगे कि उन्हें सब्जियां खिलाना कितना मुश्किल काम है, लेकिन chocolate और icecream के लिए वे हमेशा तैयार रहते हैं। क्या है इसकी वजह? सोचिए, अगर स्वाद का एहसास ना होता तो जीवन कैसा होता। हमारी स्वाद की समझ कब और कैसे शुरू होती है, ये जानने के लिए हमने बात की स्विट्जरलैंड की न्यूट्रिशन साइंटिस्ट क्रिस्टीन ब्रोमबाख से, जिन्होंने बताया कि यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसकी शुरुआत जन्म से पहले ही हो जाती है। दरअसल भ्रूण को स्वाद की समझ एमनियोटिक फ्लूइड पीने के कारण होती है। माँ जो भी खाती है उसके स्वाद का असर एमनियोटिक द्रव पर पड़ता है। इस तरह से पैदा होने से पहले ही बच्चे को कई चीज़ों का स्वाद पता होता है, लेकिन उसकी बारीकियों की समझ नहीं होती। क्रिस्टीन बताती हैं, एमनियोटिक द्रव के कारण जन्म से पहले ही हमें स्वाद का अनुभव हो जाता है और फिर हम माँ का दूध पीते हैं जिसका स्वाद हर दिन थोड़ा अलग होता है। ये किसी पेंटिंग के बैकग्राउंड कलर की तरह है जो वक्त के साथ और अच्छी तरह उभरते रहते हैं। नवजात बच्चे कड़वी चीज़ों को खाने से मना कर देते हैं क्योंकि ये एक संकेत जैसे होता है कि वो चीज़ जहरीली है। उन्हें मीठी चीज़ें पसंद आती हैं क्योंकि उनमें ज़्यादा ऊर्जा होती है। माँ का दूध भी थोड़ा बहुत मीठा ही होता है। क्रिस्टीन के अनुसार जन्म के समय हमारे पास स्वाद की कम समझ होती है। बस इतना पता होता है कि मीठे को प्राथमिकता देनी है और कड़वे को मना करना है। खट्टी और नमकीन चीज़ों की जहां तक बात है तो यह कहीं ना कहीं बीच में आती है। बच्चे अपने आसपास के लोगों को देखकर अलग अलग तरह का खाना खाना सीखते हैं। इससे उन्हें अपनी पसंद और नापसंद पता चलती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है बच्चे देखते हैं कि माता पिता और भाई बहन क्या खा रहे हैं। इस तरह से वे अलग अलग तरह के स्वाद का आनंद लेना भी सीखते हैं। कुछ लोगों के पास कड़वे स्वाद की पहचान करने वाले ज़्यादा टेस्ट रिसेप्टर होते हैं। वे कड़वे स्वाद के प्रति ज़्यादा संवेदनशील होते हैं। बच्चों में भी ये ज़्यादा होते हैं, लेकिन उम्र के साथ ये कम होते रहते हैं। इसलिए बच्चे कड़वेपन के प्रति ज़्यादा संवेदनशील होते हैं और वे हरी सब्जियों की जगह कैंडी खाना ज़्यादा पसंद करते हैं। बच्चों का कुछ चीज़ों को नापसंद करना उनके विकास की प्रक्रिया का एक सामान्य हिस्सा है। क्रिस्टीन इस बारे में बताती हैं, दो या तीन से छह साल की उम्र के बीच हम एक अवस्था से गुजरते हैं जिसे मनोविज्ञानी नियोफोबिया यानी किसी भी नई चीज़ का डर कहते हैं। यह मानव विकास के साथ ही हम में आया है। यह जरूरी भी है क्योंकि कुछ भी ऐसा खाना जिसे हम जानते ही नहीं हैं, वो हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। क्रिस्टीन के अनुसार बच्चे किसी भी नए खाने को स्वीकारने से पहले उसे आठ से सोलह बार तक ट्राई करते हैं। इसीलिए काफी समय तक बच्चों को फीका खाना पसंद आता है, जैसे कि बिना सॉस वाला पास्ता। समय के साथ वो और चीजें पसंद करना सीखते हैं, लेकिन यह आसपास के माहौल पर भी निर्भर करता है। मिसाल के तौर पर जर्मनी में बच्चे चीज, सॉसेज और ब्रेड खाकर बड़े होते हैं, जबकि इटली में पिज्जा, पास्ता और टमाटर को ज़्यादा तरजीह दी जाती है। इसी तरह भारत में बचपन से ही मसालों की आदत लग जाती है।
दूसरे शब्दों में कहें तो हम वही पसंद करते हैं जिसकी हमें आदत होती है, और यह आदत तो कोख में माँ के खाने के साथ ही लग जाती है। अक्सर bacche hari sabjiyon को देखकर मुंह चिढ़ाने लगते हैं। उन्हें हरी सब्जी के नाम से ही चिढ़ होने लगती है, जबकि हम जानते हैं कि बच्चों के लिए हरी सब्जियां कितनी फायदेमंद होती हैं। ऐसे में उन्हें किसी न किसी तरह से हरी सब्जियां खिलाने के तरीके ढूंढने लगते हैं। बच्चों को उम्र और शारीरिक गतिविधियों के आधार पर रोजाना एक से तीन कप रंग बिरंगी सब्जियां खानी चाहिए। अगर आपका बच्चा भी हरी सब्जियां खाने में आनाकानी करता है तो कुछ टिप्स की मदद से आप उसके आहार में इन्हें शामिल कर सकती हैं। पसंदीदा डिश में डालें। अगर आपके बच्चे को नूडल्स या कोई और डिश पसंद है तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियों का इस्तेमाल करें। इससे नूडल्स से होने नुकसान कम हो जाएगा और आपके बच्चे को जरूरी पोषण मिल पाएगा। पिज्जा और बर्गर में भी आप हरी सब्जियों का प्रयोग कर सकती हैं। खाने को न करने की आदत। भोजन के मामले में आपको अपने बच्चे को कुछ अच्छी आदतें डालनी चाहिए। उसे सिखाएं कि खाने में जो भी बना है वो उसे खाना है। वहीं अगर बच्चा हरी सब्जियों को देखकर खाने से मना करता है तो ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप खाने में हरी सब्जियों का इस्तेमाल इतनी दिलचस्पी से करें कि वो मना न कर पाए। बच्चों को हरी सब्जियां खिलाने के सबसे बेहतरीन तरीकों में एक सूप भी है। आप सूप में कई तरह की सब्जियों का इस्तेमाल कर सकती हैं। पालक या ब्रोकली का सूप भी बहुत अच्छा रहेगा। कटलेट। बोरिंग आलू टिक्की की बजाय चीज़ के साथ कटलेट बनाएं। बच्चों को चीज़ बहुत पसंद होती है। आप कटलेट में ब्रोकली, आलू, मटर, पालक और बंदगोभी डाल सकती हैं। इस तरह बच्चे को स्वाद के साथ साथ पोषण भी मिल जाएगा। अगर आपका बच्चा हेल्दी खाने को देखकर नाक मुंह चिढ़ाता है तो अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि आप उसे पोषण के साथ साथ अच्छे स्वाद वाली चीजें खिलाएं। जो भी आपके बच्चे को पसंद है, आप उसमें सब्जियों का इस्तेमाल कर उस डिश का पोषण बढ़ा सकती हैं।
तो दोस्तों, हमारा ये video आपको कैसा लगा? प्लीज आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए ताकि ऐसे ही प्यारे video आपके लिए ला सकूं।